अब इस्ट इंकारनेट ब्रॉक लिफनर ने रोमर प्रिंस के खिलाब जसे समर फ्लैम में मैच आ रहा है तब से यहाँ पे डबली डबली ने एक पोस्ट करके सबको बता दिया कि भाई चलो अब ब्रॉक लिफनर फिर से अपनी चुट्टी मनाने के लिए जा रहे हैं और यहाँ पे डबली डबली ने उसके कुछ दिर बाद ही यहाँ पे पोस्ट कर दिया कि भाई ब्रॉक लिफनर एडबराइवड है डेवन पेपर व्यू के लिए अब यहाँ पे मैं इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाला हूँ कि कौन हो सकता है ब्रॉक लिफनर का अपॉनेंट और ब्रॉक लिफनर के बारे में इतनी एक्यूरेट तो वीडियो नहीं बन पाएगी लेकिन हाँ ब्रॉक लिफनर के जो अपॉनेंट्स हैं वो ज सबसे पहला नाम है Bobby Lashley और दूसरा नाम है खुद Drew McIntyre अब सबसे पहली बात मैं Drew McIntyre की ही कर लेता हूँ अब यहाँ पर Drew McIntyre का match तो आप सबको पता है कि Roman Rez के साथ Clash at the Capital में होने वाला है लेकिन यहाँ पर अगर Clash at the Capital में Drew McIntyre जीच जाते हैं जो की बहुत ही जादा चांसे हैं इनका इस बार जीचने का तो यहाँ पर आप समझने के कोशिश करना कि Drew McIntyre जैसे ही यह चैंपियनशिप को जीच जाएंगे तो वो यहाँ पर यूनिवर्सल चैंपियन बन जाएंगे अग Clash at the Capital के बाद शाय तक Crown Jewel आने वाला है तो Crown Jewel में आपको चैंपियनशिप चैंज होते हुए दिखेगी नहीं वहाँ पे Major Spotlight Legends की रहती है मतलब साओधी अरेबिया के लोग Legends को देखना बहुत जादा पसंद करते हैं और Goldberg ने यहाँ पे statement दिया था कि भाई मैं रिटार नहीं हुआ हूँ जितने दे WWE मेरे को call करेगे तो मैं तुरांता आजाओंगा तो यहाँ पे Goldberg की demand साओधी अरेबिया में आल्रेडी बहुत जादा हाई रहती है तो यहाँ पे title change होते हुए साओधी अरेबिया में तो नहीं देखने वाला उसके बाद आपको Survivor Series का पेपर व्यू देखने को मिलेगा जहाँ पे Champion versus Champion का मैच होता है तो यहाँ पे Drew McIntyre का मैच एक बार फिर से Roman Dreams के साथ होगा क्योंकि देखो भाई Drew McIntyre Universal Champion बन जाएंगे और WWE Champion Roman Dreams रहेंगे तो यहाँ पे एक तरीके से Rematch भी हो जाएगा Drew McIntyre का Roman Dreams के साथ और इस मैच में कोई हारे या चाहे जीते Championship चेंश तो होने नहीं वाली अब इसके बाद सीधे Day One Paper View रहेगा तो वहाँ पे Brock Lesnar तो वेट करेंगे ही और यहाँ पे जो भी Champion होगा तो वो Brock Lesnar कोई Face करेगा क्योंकि भाई Brock Lesnar एक बहुत ही बाड़ा Superstar है और यहाँ पे मैं एक चीज गरेंटी के साथ बोलता हूँ कि Day One Paper View रहे जीतने वाले हैं मतलग चाहे तरोग भी Brock Lesnar के साथ क्यों नो लड़ ले लेकिन Brock Lesnar Day One Paper View में जीतके ही रहेंगे और यहाँ पे WWE उनको जीताएगे क्योंकि भाई यहाँ पे Brock Lesnar का जीतना बहुत जादा जरूरी है अब यहाँ पे Drew McIntyre इनके साथ मैच अगर लड़ते हैं Day One Paper View में तो Brock Lesnar अगर Day One Paper View में Drew McIntyre को हरा देंगे तो यहाँ पे नए Universal Champion बन जाएंगे Brock Lesnar अब यहाँ पे आप समझो, WWE Clash at the Capital जो होने वाला है वहाँ पे टाइकल चेंज भी कर देगी और क्योंकि एक 70,000 के सीट्स है वहाँ पे UK में पहली बार यह शो हो रहा है तो Drew McIntyre वहाँ के फेवरेट भी है तो यहाँ पे WWE Drew McIntyre को Champion बना देगी और फिर उसके बाद 5 महीने Drew McIntyre Champion रहेंगे उसके बाद Day 1 पेपर वी में Drew McIntyre Championship हाँ जाएंगे और Brock Lesnar नहीं Champion बन जाएंगे इस तरीके से अगर आप देखोगे तो Drew McIntyre का भी बहुत जाद नाम हो जाएगा कि मतलब वहाँ भाई Roman Dreams की इस ट्रीक इन्होंने तोड़ दी और Brock Lesnar को भी अपना खोया हुआ मोमेंटम अपना खोया हुआ रुतवा वापस मिल जाएगा कि भाई Brock Lesnar ने कम से कम चलो Championship तो जीती तो यहाँ पे मेरे को Drew McIntyre Brock Lesnar के लिए सबसे जादा पॉसिबल अपॉनेंट लगते हैं अब अगर कैसे भी करके Drew McIntyre नहीं जीत पाते Roman Dreams से और Drew McIntyre युनिवरसल चेंपियन नहीं बनते हैं Brock Lesnar के साथ अगर इनका मैच नहीं होता तो जीर को जो दूसरा सूपरस्टार लगता है वो है Bobby Lashley अब देखो Almighty Bobby Lashley ने कुछी दिन पहले एक इंटरव्यू में यहाँ पे कमेंट कर दिया कि भाई मेरे को Brock Lesnar के साथ एक बार फिर से मैच चाहिए वो जो Royal Rumble वाला मैच था मैं उससे जादा खुश नहीं हो मेरे को फिर से एक मैच चाहिए और लोगों को भी एक Dream मैच वाला मैच देखना था लेकिन क्योंकि Roman Dreams और Brock Lesnar की WrestleMania की Story Line चल रही थी तो यह वाला मैच बहुत ही सफते में निपड गया वहाँ पर Roman Dreams ने इंटरफेर भी कर दिया तो यह वाला मैच भी आपको एक्दम क्लीन होता हुँआ दिख सकता है अब यहाँ पर कोई भी गुंजाइश नहीं है कि भाई Bobby Leslie Brock Lesnar को हराएंगे कभी भी नहीं हरा सकते और अगर एक समय कोई दूसरे टाइम पर होता तो मैं बोल भी सकता था लेकिन क्योंकि अब Brock Lesnar भाई तीन पेपर विव में हार चुके हैं अलगातार तो यहाँ पे Brock Lesnar इस पेपर विव में जीतने ही वाले हैं क्योंकि Roman Reigns WWE Championship फिर भी रखेंगे अपने पास अब इसके बाद अगर कोई एक सूपर स्टार मेरे को लगता है कि इनको फेस आफ करना चाहिए डेवन पेपर विव में उनका नाम है सेत फ्रिकिन रॉलिंस अब यहाँ पे आप देखो सेत रॉलिंस का फेक तू फेस यहाँ पे WWE ने कराया था मंडे ना इट्रो में आपको अगर देखने को मिला होगा तोड़ा साइस दई और WWE ने अपनी Instagram में अलग से पूरा वीडियो ही पोस्ट कर दिया अब सेत रॉलिंस के point of factor देखें तो देखो भाई सेत रॉलिंस ने भी बहुत सारे पेपर वीउस को हारे हुए है अब सेत रॉलिंस को भी जीत बहुत जादा जरूरी है लेकिन हो सकता है कि Roman Reigns डेवन पेपर वीवे सेत रॉलिंस को भी हरा दे लेकिन हाँ सेत रॉलिंस मेरे को एक ऐसे सूपरस्टार लगते हैं जो कि डेवन पेपर वीवे में आपको Roman Reigns के साथ मैच देते हुए दिख जाएंगे तो अगर ओवाल और इस वीडियो का conclusion निकालो तो भाई Brock Lesnar का opponent मेरे को Drew McIntyre लगता है और यहां पे Drew McIntyre अपनी Championship को Brock Lesnar के खिलाप हार जाएंगे तो कुछ इस तरीके से मैंने opponents को predict किया है अब आप comment करके जरूर बता सकते हो कि दोनों में से किसी का opponent अगर आप change करना चाहो तो वह आप करखटते हो और I hope आपको इस वीडियो अच्छा लगा होगा और इस पोस्चेटर सीरीव तेकने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद